आदि पुरुष की दुर्घटना के बाद मैं प्रभास की कोई भी पिक्चर देखने से परहेज कर रहा था। जो जख्म मनोज मुंतशिर और ओम राउत ने आदि पुरुष में दिया, वो जख्म अभी तक भरे नहीं है।
कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का और जलेबी भी तेरे बाप की।
लेकिन प्रभास स्टारर कल्कि के बारे में बहुत कुछ सुनने में आया। Massive pan India release, one of the biggest openings in Indian box office history. India में नहीं, यूएस में भी आरआर का रिकॉर्ड तोड़ दिया। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली इसे इंडिया के सिनेमा का बेस्ट साईफाई मूवी बुलाया जा रहा है। महाभारत का इतिहास को एक डिस्टोपियन फ्यूचर के साथ जोड़ता है कल्कि, ये तो अच्छी बात है। लेकिन उधर क्रिटिक्स पिक्चर की बैंड बजा रहे हैं, कह रहे हैं कि 600 करोड़ का बर्बादी कैसे करते हैं, इस पिक्चर से आप सीख सकते हैं। पिक्चर को जोड़ काट के बनाया गया है, बहुत ही अनसर्टेन स्टोरी लाइन है, एकदम मिसमैच बैठ रहा है। तो सच क्या है? क्या कल्कि हमारे सिनेमा के इतिहास में एक नया अध्याय लिखता है? क्या 600 करोड़ की मूवी 600 करोड़ की लगती है? या आदि पुरुष की तरह फिर से वीडियो गेम एनिमेशन परोसा गया है ऑडियंस के ऊपर? और क्यों इस मूवी के रिव्यूज इतने बटे हुए हैं? Some people are loving it, some people are hating it. जानते हैं आज के बॉलीभक्त में। कल्कि की कहानी एक डिस्टोपियन फ्यूचर के बारे में है, जहाँ धरती पर लोग कीड़े मकोड़े की तरह जी रहे हैं और अच्छी लाइफ के लिए आपको धरती से ऊपर कॉम्प्लेक्स में जाना होगा, जिस कॉम्प्लेक्स के आरडब्ल्यूए प्रेसिडेंट हैं supreme Yashkin, played by Kamal Haasan. Complex में एंट्री के लिए सालों से कोशिश कर रहे हैं भैरव या प्रभास। भैरव एक बाउंटी हंटर है जो क्रेडिट्स माने पैसों के लिए कुछ भी बेच देगा, अपना ईमान भी। जब भैरव दीपिका या सुमेथी को पकड़ने की कोशिश करता है, उसका बाउंटी हंटिंग करने की कोशिश करता है, तो उसका पाला पड़ता है larger than life angry old man Ashwatthama, played brilliantly by Amitabh Bachchan. Ashwatthama Sumethi का रक्षक है और विलेंस के लिए एक कीटनाशक है। यार ये कैसा इंसान है, इस उम्र में भी इसका एक्शन सीक्वेंस प्रभास से बेटर है। अमिताभ जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
Why don't you get tired? आप थकते क्यों नहीं हैं?
देखिए, मैं स्टोरी लाइन में ज्यादा नहीं घुसूँगा, ना ही मैं स्पॉयलर्स बताऊँगा कि भैरव बाद में एक्चुअली कौन निकलता है। अगर मैंने ऐसा किया तो आप मुझे ट्रोल करते करते थकोगे नहीं। मोटा मोटा नाग अश्विन की कल्कि एक साइंस फिक्शन मूवी है जो हिंदू माइथोलॉजी को ब्लेंड करता है अपने स्टोरी लाइन में। यह कहानी प्रेरित है भगवान विष्णु के फाइनल अवतार, जो आखिरी अवतार हैं कल्कि से। पहले मैं आपको जल्दी से बता दूँ ये पिक्चर अच्छी किसे लगेगी, फिर आते हैं कि 600 करोड़ रुपए खर्च करने के बाद भी पिक्चर कहां-कहां फेल करती है। नंबर वन, अगर किसी ने महाभारत पढ़ी है, उसके कैरेक्टर्स के बारे में आपको मालूम है, तो ये पिक्चर आपको अच्छी लगेगी क्योंकि रेफरेंसेस टू महाभारत स्प्रिंकल्ड है पूरे स्टोरी लाइन में कि महाभारत के कैरेक्टर्स के साथ क्या हुआ, उसकी कंटिन्यूएशन में क्या हुआ। इस पिक्चर में अच्छी तरीके से एक स्टोरी लाइन बनाने की कोशिश की गई है। मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी लिटरेचर इतनी रिच है, हमारी माइथोलॉजी इतनी रिच है कि हमें बाहर देखने की जरूरत नहीं है। हमारे इतिहास में ही आपको इतने सारे कैरेक्टर्स और स्टोरी लाइन मिल जाएँगे। Full points there to कल्कि।
आदि पुरुष के डिजास्टर और ब्रह्मास्त्र के एवरेज वीएफएक्स के बाद कल्कि के वीएफएक्स एनिमेशन अच्छे हैं। अब इतने भी अच्छे नहीं है कि आप अपने सीट से ही गिर जाओगे, लेकिन हां वीएफएक्स पर इस बार पैसा लगाया गया है तो उसके लिए भी आप पॉइंट ले लीजिए। नंबर तीन, फिल्म की फर्स्ट हाफ थोड़ी बोरिंग है, भूमिका बांधना हमारी इंडस्ट्री में एक पुरानी सी गंदी आदत है, लेकिन सेकंड हाफ और फाइनल क्लाइमैक्स बहुत ही अच्छा है। लगता है कि दो अलग-अलग एडिटर्स ने इस मूवी को एडिट किया है, फर्स्ट हाफ जो कि थोड़ी सी ढीली है और सेकंड हाफ जो कि एकदम टॉट है, एकदम बहुत ही बढ़िया तरीके से उसको एडिट किया गया है। ऑब्वियसली एक्शन सीक्वेंसेस भी सेकंड हाफ में ज्यादा है। तो मूवी के पास इतना स्टार पावर है, माइथोलॉजिकल कंटेंट है, एक्शन सीक्वेंसेस है, वीएफएक्स भी अच्छे से डाला गया है, तो पैसे आपके वसूल होंगे, पैसे बर्बाद नहीं होंगे मूवी हॉल में, इतनी बात तो आप क्लियर समझ लीजिए। लेकिन जब आप 600 करोड़ रुपए लगाते हैं और सिनेमा के इतिहास को रचने की कोशिश करते हैं, तब वहां थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि वहां स्क्रूटनी फिर थोड़ी और बढ़ जाएगी। और पिक्चर को देखकर यह समझ में आ रहा है कि क्रिटिक्स अपना बाल क्यों नोच रहे हैं इस पिक्चर को देखने के बाद, जबकि यह मूवी कमर्शियली तो सुपरहिट रहेगी। अच्छा, क्विक क्विज करते हैं, इस बंदे का नाम आप मुझे बता दो। 98% लोग इसे पहचान भी नहीं पाएंगे, एक प्रतिशत लोग शायद बोलेंगे अरे ये तो जेक सली है, अवतार का जो हीरो है, लेकिन एक प्रतिशत भी ये नहीं बता पाएंगे कि इस बंदे का नाम क्या है। इस बंदे का नाम है सैम वर्थिंगटन। अवतार मूवी के दो मूवीज में लीड एक्टर रह चुका है और हॉलीवुड की हिस्ट्री में सबसे प्रॉफिटेबल मूवीज है, बिलियंस कमाए हैं इस पिक्चर ने, इस फ्रेंचाइज ने। लेकिन तब भी इस हीरो को ज्यादा कोई नहीं जानता है, क्योंकि जब आपकी स्टोरी इतनी अच्छी होगी, आपका वीएफएक्स इतना अच्छा होगा, आपका बैकग्राउंड स्कोर इतना अच्छा होगा, तो हीरो उतना मैटर नहीं करता है, खासकर कि एक साईफाई मूवी में। कल्कि सही डायरेक्शन में कदम तो लेता है। अब मार पड़ेगी ये बोलने पर, ये प्रभास की पिक्चर नहीं है, प्रभास के फैंस गाली दे दें कोई टेंशन नहीं है, लेकिन प्रभास सिर्फ एक किरदार है इस पिक्चर में, शायद सबसे कमजोर कड़ी है इस फ्रेंचाइज की प्रभास। उससे कई गुना स्ट्रॉन्गर स्क्रीन प्रेजेंस की अगर हम बात करें तो अमिताभ का है, और इस पिक्चर में तो आठ फीट के हैं अमिताभ बच्चन। प्रभास सेकंड हाफ में सीरियस ब्रूडिंग एक्शन हीरो बहुत अच्छे हैं, नो डाउट अबाउट दैट, लेकिन हमारे डायरेक्टर्स ये बात समझते नहीं है। वो सोचते हैं कि अरे हीरो पॉपुलर है तो उससे हम कुछ भी करवा सकते हैं, इसीलिए आदि पुरुष में तोंद के साथ प्रभास को श्री राम बना दिया। अब कल्कि में आधी पिक्चर में कॉमिक एक्शन हीरो बनाने की कोशिश की है प्रभास को। भाई प्रभास के पास कॉमिक टाइमिंग नहीं है, समझ लो, हर एक्शन हीरो के पास कॉमिक टाइमिंग नहीं होता है, लेकिन नहीं, हम उनको फोर्स कराएंगे, अरे भैया शिवलिंग उठवा दो प्रभास से, कॉमेडी मत करवाओ, तो एकदम फ्लॉप पड़ता है उस तरीके का forced comedy in the first half. दूसरे हाफ में जहां एक्शन सीक्वेंस है, प्रभास इज ब्रिलियंट. दूसरी वजह, क्रिटिक्स इस मूवी को पसंद इसलिए नहीं कर रहे हैं, और शायद आपके मन में भी खटास आ जाएगा कि अगर आपने हॉलीवुड की साइंस पिक्चर देखी हो, क्योंकि कल्कि में ना ढेर सारा चोरी का आई I mean mean, ढेर सारा इंस्पायर्ड सामान है। यार पूरी दुनिया हमारे इतिहास को टेपती है। कार्मा ले लो, रीबर्थ ले लो, गुड वर्सेस ईवल ले लो, ये सारे कॉन्सेप्ट्स हॉलीवुड हमसे लेती है। लेकिन जब हम साइंस फिक्शन पिक्चर बनाते हैं तो फ्यूचर हमें टेपना ही होता है हॉलीवुड से। कल्कि में आपको मिलेगा शंभाला, मैट्रिक्स का जायन, आपको मिलेगा पेंडोरा से प्रेरित Eywa, the tree of life. आपको अमिताभ का गेटअप थोड़ा सा फेमिलियर लगेगा अगर आपने लॉर्ड ऑफ द रिंग्स में गैंडाल्फ द ग्रे को देखा है। थोड़ा सा स्टार वॉर्स का डार्थ वेडर फील भी देते हैं शाश्वत चैटर्जी। और भैया चेस सीक्वेंस में आपको मैड मैक्स फ्यूरी का बहुत फील आएगा। मैट्रिक्स तो इंस्पिरेशन कूट कूट कर कूट कूट कर भरा हुआ है, खास करके जब जायन पर, आई मीन जब शाम्भाला पर फाइनल अटैक होता है। कल्कि की प्रॉब्लम यह है कि उसे साइंस फिक्शन पिक्चर बनना है, महाभारत एपिक से जोड़ना भी है, लेकिन at the same time typical masala pot boiler picture भी बनकर रहना है। इसीलिए प्रभास विलन को कॉमेडी करते करते धो डालते हैं। हर दो सेकंड में लो एंगल शॉट से स्लो मोशन में सायरन की आवाज में है, प्रभास को कूल दिखाया जाता है। अब देखिए है तो डिस्टेंट फ्यूचर, लेकिन स्किन शो तो थोड़ा चाहिए, ड्रीम सीक्वेंस भी थोड़ा चाहिए, तो एंटर करती है Disha Patani as Roxy. Total waste of time only for skin show. कल्कि तीन घंटे एक मिनट की पिक्चर है, लेकिन झटके वाले कट से, झटके वाले स्टोरी लाइन से ऐसा लगता है कि चार घंटे की पिक्चर बनाई गई थी और उसको लास्ट मिनट में एडिट टेबल पर बैठकर काटा है। इतना जर्की उसका स्टोरी लाइन चलता है। कल्कि बॉक्स ऑफिस पे तो धमाल करेगी, लेकिन 600 करोड़ रुपए खर्च करने के बाद क्या इतिहास रच पाएगी? शायद नहीं, क्योंकि आरआरआर की तरह ना ये पिक्चर अच्छी है, लेकिन इन बिट्स एंड पीसेस, पूरा पैकेज परफेक्ट साथ में आता नहीं है। बहुत लोगों को पसंद आएगी, खास करके उन लोगों को जिन्होंने हॉलीवुड की साईफाई मूवीज नहीं देखी हैं। कल्कि दरवाजा जरूर खोलता है एक बेहतर कल के लिए, एक बेहतर इंडियन मूवी के लिए, जहां story telling, VFX, action sequence hero के प्रेजेंस से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आशा करते हैं कि कल्कि टू में शायद प्रभास को कम और स्टोरी लाइन को ज्यादा इंपॉर्टेंस मिले। उसके ऊपर अमिताभ बच्चन है। पार्ट वन में तो कमल हसन वार्म अप कर रहे थे। अंडरस्टेटेड एक्टिंग क्या होती है तो ये दिग्गज समझाएंगे प्रभास के फैंस को, तो हो सकता है कल्कि part two is a much better production. अगर आपने कल्कि देखी है तो कमेंट सेक्शन पे लिख के बताइए कि आपको ये पिक्चर कैसी लगी, और स्पॉयलर्स मैंने नहीं दिए, इसके लिए भी शाबाशी थोड़ी सी दे दीजिए। और अगर आपने शाबाशी नहीं दी नीचे तो अगली बार पूरा सारा स्टोरी खोल के रख दूंगा एपिसोड में।